Britain की महारानी एलिजाबेथ द्वितीय अब हमारे बीच नहीं है। छियानवे साल की उम्र में उनका निधन हुआ। मौत के बाद से ही उनको लेकर तमाम खबरें चल रही हैं। कहीं उनके सात दशक तक राज करने की बात हो रही है तो कहीं उनके व्यक्तित्व के बारे में बताया जा रहा है। कोई दूसरे देशों तक फैले उनके साम्राज्य पर भी चर्चा कर रहा है। इन सब चर्चाओं के बीच एक और विषय है जिसके बारे में हर कोई जानना और समझना चाहता है। ये विषय है इस शाही परिवार की आय और कुल संपत्ति। लोग जानना चाहते हैं कि आखिर राजघराने के पास कितनी संपत्ति है, इनकी आय का स्रोत क्या है। इस वीडियो में हम आपको राजघराने के संपत्ति के बारे में बताएंगे। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें and please press the bell icon ताकि इस तरह की वीडियो आपको मिलते रहें। वैसे न तो कभी महारानी एलिजाबेथ द्वितीय ने और न ही कभी राजघराने के दूसरे सदस्य ने आय या संपत्ति के बारे में बताया है, लेकिन अलग अलग रिपोर्ट में अनुमान लगाते हुए इस पर जरूर चर्चा हुई है। वर्ष दो हज़ार बाईस में महारानी एलिजाबेथ द्वितीय की अनुमानित कुल संपत्ति तीन सौ पैंसठ मिलियन पाउंड यानी तैंतीस दशमलव तीन छह अरब रुपए से ज्यादा थी। वहीं दो हज़ार बीस में महारानी एलिजाबेथ द्वितीय की कुल संपत्ति से पंद्रह मिलियन पाउंड अधिक थी। फोर्ब्स मैगजीन के अनुसार पूरे राजशाही परिवार की कुल संपत्ति बहत्तर दशमलव पाँच बिलियन पाउंड यानी छह छह सौ इकतीस अरब रुपए से अधिक है। महारानी के आय के प्रमुख स्रोतों के बारे में बात करें तो उन्हें सोवेरिन ग्रांट वार्षिक तौर पर सरकार से प्राप्त होता था, जबकि बाकी दो स्रोत स्वतंत्र थे जिनमें करदाताओं का पैसा शामिल नहीं है। लंदन के अलावा शाही परिवार की संपत्ति स्कॉटलैंड, वेल्स और उत्तरी आयरलैंड में भी है। यह महारानी की निजी संपत्ति है जिसे बेचा नहीं जा सकता, बल्कि यह उनके उत्तराधिकारियों को हस्तांतरित होगी। इसके अलावा महारानी की संपत्ति में कई बेशकीमती कलाकृतियां, हीरे जेवरात, लग्जरी कारें, शाही स्टैम्प कलेक्शन और घोड़े शामिल हैं। रॉयल कलेक्शन में दस लाख से ज्यादा चीजें शामिल हैं, जिनकी अनुमानित कीमत दस खरब रुपए है। हालांकि यह संपत्ति ब्रिटेन के एक ट्रस्ट के पास है। ब्रिटेन के नए राजा किंग चार्ल्स की सालाना आय के बारे में बात करें तो उन्हें हर साल डची ऑफ कॉर्नवॉल से करीब इक्कीस मिलियन पाउंड की आय प्राप्त होती है।